आइए दोस्तों, आज हम आपको umbrella kurti की ये स्टिचिंग बताएंगे। ये देखिए, ये पिछली वीडियो में हमने आपको इसकी कटिंग बताई थी। तो इसको देखिए, ये इस तरीके से ये हमने यहाँ पे ये कट डाला है। इसको क्या करेंगे, देखिए ये जैसे ये कली है, इसको हम आधा इंच या पौन इंच नीचे से ही लगाएंगे ताकि ये सिलाई जो है हमारी ऊपर आए एक इंच जाएगी, यहाँ से फिर जाके कवर होगी। तो इसको किस तरीके से लगाएंगे, चलिए चलते हैं मशीन पर। तो देखिए ये जो खड़ा वाला हिस्सा है, ये इस तरफ अंदर की साइड में हमें ऐसे करके देखिए, मैं आपको ये रख के दिखा दूँ, ये इस तरीके से, ये लाइट बंद कर देता हूँ। ये देखिए इस तरीके से। तो ये हम जो खड़ा वाला हिस्सा है इसको हम ऐसे करके जो हमने ये कट लगाया है इसके बराबर या इससे आधा इंच नीचे करके हम इसको देखिए यहाँ पे बिल्कुल बारीक करके लगाएंगे इस तरीके से। और यहाँ पे हम ये अपने जितनी भी हमें मार्जिन रखना है उस हिसाब से, क्योंकि इसकी जो ऊपर की जो सिलाई है वो हल्की सी हमें ऊपर रखना पड़ती है। वो किस तरीके से रखेंगे वो भी मैं आपको बता दूंगा। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ये इतना हिस्सा निकल गया ये, तो इसको हम बाद में जब घेरा साइड करेंगे तो कर लेंगे। हम यहाँ पे फ़िलहाल इसको ऐसे पक्का कर देते हैं। और पक्का करने के बाद में देखिए ये ऐसे करके जो हमने ये सिलाई लगाई थी इसको हम हल्का सा ऐसे करके नखून से मार लेंगे। ये एक साइड में इस तरीके से आ जाएगा। और आने के बाद में इसको जो है हमने ये देखिए इस तरीके से ऐसे करके इसके ऊपर ये रखेंगे। ये जो हमने देखिए कट से हमने करीब ये तीन तीन सेंटीमीटर नीचे लगाई है, तो हम सिलाई को जो है यहाँ से लगाएंगे एक इंच के करीब यहाँ से, तो हमारी ये पूरी फिनिशिंग में आ जाएगी। ये देखिए इस तरीके से एक इंच ऊपर से हम ये सिलाई लगाएंगे ऐसे करके, और यहाँ पे भी हल्का सा मार्जिन कम करेंगे, ये देखिए इस तरीके से। और फिर हल्के हल्के करके ये दबाते चले जाएंगे बराबर जैसे हमें दबाना है। ये देखिए इस तरीके से ये हिस्सा और है तो इसको नीचे रख दिया हमने। ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ये भी देखिए इतना निकल गया है। तो ये बीच की कली थोड़ी बड़ी थी इसलिए दोनों तरफ से निकल गई। यहाँ पे पक्का कर लिया हमने ये। और पक्का करने के बाद में देखिए ये जो धागा है इसको हम काट लेते हैं। और काटने के बाद में ये देखिए ये कुछ इस तरीके से देखिए ये हल्का सा नखून मार देते हैं ऐसे करके, और ये देखिए बिल्कुल फिनिशिंग से ये आपकी ये कली जुड़ गई है। इसी तरीके से हम दूसरी वाली भी जोड़ लेंगे और फिर उसके बाद में हल्की हल्की प्रेस लगा लेंगे, और प्रेस लगाने के बाद में इसका गला किस तरीके से बनाएंगे वो मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने इस तरीके से प्रेस लगा के और ये मार्जिन एक साइड से बिठा दिया है ये दोनों में। ये देखिए ये इस तरीके से करीब से दिखाओ, ये बिल्कुल इस तरीके से देखिए फिनिशिंग से आएगी। सिर्फ आपको हल्का सा हाथ रोक के लगानी है। ये देखिए इसकी कली यहाँ तक आ रही है और सिलाई है यहाँ तक है, तो एक डेढ़ इंच करीब ऊपर है। इस तरीके से आप प्रेस लगा देंगे तो ये बैठ जाएगा, झोल भी नहीं आएगा। और ये देखिए दोनों में ये इस तरीके से है, हल्के से यहाँ पे हाथ रोक के आपको लगाना है। और ये देखिए जैसे कि ये हमने इसको डबल कर रखा है ऐसे करके, तो हम इसमें गला बनाएंगे। गला जैसे रेडीमेड कुर्तियों में होता है, जो कपड़े का ही गला होता है, तो हम इसको पहले गला काट ले रहे हैं, हम इसमें बुकरम नहीं लगाएंगे। ये देखिए हमने इसका गला रखा था छः इंच, तो ये हमारा ब्रॉड है और ये छः इंच गला हम ऐसे करके ये निशान लगाएंगे इस तरीके से। ये देखिए ये हम फ्रंट का गला है, तो एक सूत हम अंदर लेके ऐसे करके काटेंगे इसको। ये देखिए इस तरीके से। और ये फ्रंट का गला काटने के बाद में ये देखिए ये हमारे पास कुछ कपड़ा है जो हमें गला जिसका बनाना है कपड़े का ही, तो किस तरीके से कपड़े का गला बनाएंगे वो मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि बुकरम कई बार होता है जो सिलिंग हो जाता है और कुछ लोग जो हैं कहते हैं चुभता है, तो आप कपड़े से भी बिना पेपर पेस्टिंग के भी आप बना सकते हैं। देखिए इस तरीके से आप काटेंगे इसको। ये देखिए ये काट लिया, और काटने के बाद में आपको जितना चौड़ा भी कपड़ा अंदर रखना है उस हिसाब से आप काट लेंगे। तो हम ये डेढ़ इंच करीब इसको डेढ़ इंच एक सूत काट लेते हैं इस तरीके से, बाकी इसमें फोल्ड हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से ऐसे करके डेढ़ इंच एक सूत हम ये इस तरीके से ये हम काट लेंगे ये कपड़ा पूरा ऐसे। इसी तरीके से मैं बैक का भी काट लूँगा और फिर किस तरीके से लगाएंगे तो वो आपको बताएंगे मशीन पर। ये देखिए इसको हम इस तरीके से ऐसे एक पैर ऐसे करके फोल्ड करेंगे। ये देखिए ऐसे करके आराम से, ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए इस तरीके से, इस तरीके से फोल्ड करेंगे बिल्कुल। ये देखिए इस तरीके से।
और इस तरीके से फोल्ड करने के बाद में ये देखिए इसको ऐसे काटेंगे और ये ऐसे करके देख लें कि बराबर है ये। ये देखिए एकदम बराबर आ रहा है। इसको ये जो हमारा फ्रंट है ये देखिए इस तरीके से फ्रंट पे ये सीधी तरफ से ऐसे करके इसको रखेंगे, जैसे नॉर्मल ऑल गले रखते हैं हम। जैसे इसमें पेपर पेस्टिंग होती है और हमें गुम पाइपिंग निकालनी होती है तो उसको भी हम इसी तरीके से काट के ही रखते हैं। देखिए ऐसे करके ऐसे रखेंगे और इसको हम ऐसे करके ये सिलाई लगाएंगे एक पैर की इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से। ये क्या है, ये बहुत सॉफ्ट रहता है गला, ये धुलेगा जब भी ऐसी रहेगा। जैसे बुकरम होता है तो कई बार सिलिंग हो जाता है उसमें बुकरम में। ये देखिए, और हल्के हल्के यहाँ पे ऐसे करके गुलाई में ये कट लगा लेंगे इस तरीके से। और कट लगाने के बाद इसको ऐसे करके देखिए इस पर लपे ये सिलाई लगाएंगे ऐसे करके, और ये पूरी सिलाई मैं इसी तरीके से लगा लूँगा और लगाने के बाद में फिर पलट के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये मैंने सिलाई लगा के और प्रेस से मैंने इस तरीके से देखिए ये बिठा दिया है। ये देखिए एकदम बिल्कुल प्रॉपर एकदम बैठा है। ये सिर्फ मेरा मेन मकसद यही था कि आप घर में बनाते हैं तो सारी देखिए बुकरम से ही बनाते हैं, आप पेस्टिंग से ही बनाते हैं, तो आपको हर तरीके से गला बनाना आना चाहिए। ये देखिए इसके अंदर ये बिल्कुल कपड़े का है और बहुत सॉफ्ट रहता है। ये देखिए इस तरीके से ही ये मैंने बैक को भी देखिए बना के और ये देखिए इसको भी पलट लिया है। तो ये देखिए बड़ी फिनिशिंग से होता है। अब इसको हम ऐसे करके कंधी जोड़ देते हैं। बुकरम से भी मैं बना सकता था, मगर मैंने एक लाओ आज आपको ये भी बता दूं कि कपड़े का ही गला किस तरीके से बनाएंगे, तो इसलिए मैंने आपको ये बताया। ये देखिए ये इस तरीके से हम कंधी ज्वाइंट करेंगे। ये देखिए जो ये यहाँ पे निशान ये आ रहा है, ये इसका मोड़ जो है इससे थोड़ा सा हल्का सा हमें एक सूत के, के करीब हल्का सा बाल बराबर इसको रखना पड़ता है एक्स्ट्रा, ताकि हम जब इसको फोल्ड करेंगे तो एकदम बराबर फोल्ड हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से, क्योंकि काम करना चाहिए और फिनिशिंग से करना चाहिए। ये देखिए इस तरीके से इसको हम ऐसे करके कट कर देंगे यहाँ से। और ये दूसरी वाली जो सिलाई है इसमें हम इसको ऐसे करके फोल्ड करेंगे। देखिए ये है और ये हमने एक तो लगा ली और ये इस तरीके से देखिए हम ये फोल्ड करेंगे।
ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए फोल्ड हो गया। और फोल्ड करने के बाद में इसको हम ऐसे करके देखिए ये निकालेंगे। ये देखिए बिल्कुल बराबर से दोनों कपड़े एकदम बराबर से आए अंदर के। ये देखिए कितनी फिनिशिंग से ये इस तरीके से आएंगे। देखिए ऊपर से भी इतनी फिनिशिंग है और इधर से अंदर से भी। इसमें हम बाद में ओवरलॉक कर लेंगे। अब हम इसको इस तरीके से साइड ज्वाइंट कर देते हैं, जो हमारी साइड है। ये देखिए ये वाली साइड ऐसे करके मारेंगे। ये हमने निशान ये लगा रखा है कमर का, ये इस तरीके से। ये साइड जोड़ने के बाद में फिर हम इसकी बाजू जो हमने अपने तरीके से ही नॉर्मल, जैसे आप बाजू आपको अम्ब्रेला चाहिए अम्ब्रेला ले लीजिए, सिंपल चाहिए सिंपल, वो आप लगा लेंगे। ये देखिए मैं आपको साइड लगा के दिखा दूं, फिर मैं बाजू जैसे नॉर्मल चढ़ाते हैं उस तरीके से चढ़ा के इसकी फ़ाइनल लुक दिखाऊंगा आपको। ये देखिए इस तरीके से साइड दिखा देता हूँ मैं आपको। ये देखिए इस तरीके से मारेंगे। और ये औरेब होती है तो इसको खींच लेंगे पीछे से ऐसे करके, क्योंकि अगर खींच के रखेंगे तो सिलाई चटकेगी नहीं बाद में, क्योंकि जब पहनते हैं तो उठने बैठने में फिर सिलाई चटक जाती है। ये देखिए ऐसे करके हल्के हाथ से इसको टाइट करके रखेंगे तो ये सिलाई नहीं चटकेगी आपकी। ये देखिए इस तरीके से। और इसकी जो सिलाई लगाने के बाद में बाजू चढ़ा के इसका घेरा भी सेट करा जाता है। घेरा किस तरीके से सेट करेंगे मैं इसमें आपको वो भी बता दूंगा। ये देखिए जैसे ये सिलाई लगा ली, हम एक पैर की इसमें एक्स्ट्रा ये लगा लेंगे और इसी तरीके से हम उस साइड भी लगा लेंगे। फिर बाजू चढ़ा के इसका घेरा सेट करेंगे तो वो बताता हूँ मैं आपको। ये देखिए ये मैंने बाजू चढ़ा ली है इसमें, और ये इस तरीके से मैंने इस पर गले पे ऊपर ऐसे करके सिलाई लगा दी है। अगर आप तुरपाई करना चाहें तुरपाई कर लें, मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अब ये देखिए इसका घेरा हम किस तरीके से सेट करेंगे। ये दोनों कंधी हैं, इनको इस तरीके से देखिए पकड़ेंगे बराबर, इस तरीके से पकड़ने के बाद में ये देखिए ये लॉन्ग सूट होते हैं तो इनको इस तरीके से हिला लेंगे पहले, और हिलाने के बाद में इसको देखिए हाथ पे ऐसे करके रखेंगे, ये ऐसे करके हाथ पे रखेंगे तो जितना निकलना होगा उधर लंबाई में जो और एक कपड़ा है देखिए ये इस तरीके से ये यहाँ पे आ रहा है, ये यहाँ पे आ रहा है, तो ये इतना कपड़ा हमारा ये निकल रहा है। अगर आप इसको नापना चाहें तो इस तरीके से आप इंची टेप से इसको नाप भी सकते हैं। ये देखिए इसकी लंबाई ये है, जो हमने पचास इंच बना रहे थे, पचास इंच लंबाई इसकी, तो ये पौने इक्यावन इंच आ रही है, तो पौना इंच का मार्जिन आ जाएगा। इस तरीके से आप इसकी ये गुलाई भी कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से पकड़ के, ये देखिए इस तरीके से ये हमारा पूरा बराबर आ रहा है। तो इसको हम इस तरीके से देखिए ये गहरा सेट करेंगे।
ये देखिए इस तरीके से ये कहीं से ज़्यादा निकलता है, कहीं से कम निकलता है। इसके बाद में काटने के बाद में क्या है, घेरे को जब इसको ऐसे करके खोलेंगे तो कहीं से थोड़ा छोटा होता है, कहीं बड़ा होता है, तो उसको इस तरीके से बराबर कर लेंगे। ये देखिए जैसे ये है, हल्का सा देखिए ये अंदर दब गया है। ये इस तरीके से देखिए यहाँ से करेंगे ऐसे करके, ये ऐसे करके इसको हल्का हल्का ये ये बराबर कर लेंगे और नॉर्मल तरीके से जैसे आप फोल्ड करते हैं उस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। फिर उसके बाद में मैं भी फोल्ड करके और आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये इसकी फ़ाइनल लुक है। ये इस तरीके से जो मैंने ये कली डाली है, देखिए कुछ इस तरीके से इसका ये लुक आता है। और ये घेरा देखिए इसका खूब अच्छा घेरा है। बाजू तो आप अपने हिसाब से, मैंने ये हल्की अम्ब्रेला करके ही बनाई है, वो आप अपने तरीके से बना सकते हैं। तो वीडियो आपको कैसी लगी, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.